हेलो दोस्तों दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल जिसका नाम है JK Study Online. तो दोस्तों लेकर आ चुका हूं आज एक बार फिर से आपके लिए कंप्यूटर का एक प्रैक्टिस सेट, जिसमें आप प्रैक्टिस करके जो है बता सकते हो कि कितना जो है आपका स्कोर इसमें बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, तो 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ वाला वीडियो मैं आज एक बार फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो है आप बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। और दोस्तों साथ ही साथ जो है आपको बताना चाहूँगा कि आप जो है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ जो है देखते रहिए हमारे वीडियोस को। चलिए अब दोस्तों बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं आज का वीडियो और पहला सवाल हमारी जो है स्क्रीन पर ये रहा। चलिए, Question number one is saying the modern, the first modern computer was invented in. देखिए दोस्तों, पहला जो मॉडर्न कंप्यूटर है उसको कब इन्वेंट करा गया था ये आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शंस जो हैं ये बिल्कुल आपके सामने यहाँ पर पड़े हुए हैं। First option is saying 1946, B option is saying 1950, C option is 1967 and fourth option is यानी डी ऑप्शन is 1965। इसमें से जो है सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों, जल्दी से आप मुझे जो है इसका आंसर गेस करके बताइए दोस्तों। बहुत मज़ेदार सवाल है और ये सवाल आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। चलिए तो जल्दी से बताइए जो है इसका सही जवाब आपका क्या होने वाला है। चलिए दोस्तों, आपके पास तीन सेकंड सोचने के लिए, ठीक है। हाँ, 1946, 1950, 1967 या फिर 1965, क्या होने वाला है आपका सही जवाब? ठीक है दोस्तों, अगर आपको पता नहीं है तो बता देना चाहूँगा, इनमें से ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत, तो आपका जो सही जवाब है वो होने वाला है 1946 में जो है पहला मॉडर्न कंप्यूटर जो है that was invented. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर दो की तरफ। और हमारा जो सवाल नंबर दो है वो हमें क्या कहता है दोस्तों, वो कहता है the most outstanding contribution in the development of blueprint of the first digital computer goes to. हाँ जी दोस्तों, मोस्ट आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन किसके लिए, डेवलपमेंट ऑफ ब्लूप्रिंट, ठीक है, of the first digital computer है ना। तो ये किसको, इस गोज टू, तो ये जो है इसका जो है हमारा सही जवाब क्या होने वाला है ना, आपको बताना है। आपके सामने ऑप्शंस यहाँ पर पड़े हुए। ए ऑप्शन हमारा कहता है हैरमन हैलिरथ होलीरथ, बी ऑप्शन कहता है Charles Babbage and जो हमारा सी ऑप्शन है वो कहता है Wells Pascoe and D option is William Burroughs. इसमें जो है सही जवाब इसका क्या होने वाला है, आप सवाल एक बार फिर से देख लीजिए। Most outstanding contribution in the development of blueprint, हाँ, in the development of blueprint of the digital, of the first digital computer goes to. तो इसका सही जवाब आपका क्या होने वाला है दोस्तों, जल्दी से आप सोच के बता दीजिए, आपके पास तीन चार सेकेंड है, इसमें जो है आपको सोच के इसका आंसर जल्दी जल्दी बताना है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों उम्मीद है अभी तक आपने गेस कर लिया होगा, अगर आपको नहीं पता है तो बता देना चाहूंगा इसका जो सही जवाब है वो है ये वाला, चार्ल्स बेबेज। और दोस्तों इनको जो है फादर ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है, ये तो सबको ही पता होगा। चलिए उसके बाद हमारे पास है हमारा सवाल नंबर थ्री, तीन जो है वो स्क्रीन पे ये रहा। सवाल नंबर थ्री जो है वो क्या कहता है, वो कहता है the most outstanding contribution in the development of computer is given to, ठीक है। मोस्ट आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन जो है वो in the development of computer जो है वो किसका है, ठीक है, ये आपको बताना है दोस्तों। आपके पास ऑप्शंस फिर से वही same to same, A option is saying Herman Hollerith, B option saying Charles Babbage, C option saying Blaise Pascal and D option is saying von Neumann. तो इसमें से जो है आपका सही आंसर क्या होने वाला है दोस्तों, जल्दी से गेस करके आप बता सकते हैं इसका आंसर। कई सारे लोग जो है उनका जवाब जो है वो उन्होंने बना भी लिया होगा अभी तक, और मुझे उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो इसका जवाब करेक्टली ही देंगे। बता देना चाहूँगा इसका जो सही जवाब है वो क्या है, वो होने वाला है हमारा ऑप्शन ए तो नहीं है, बी भी नहीं है, C is also incorrect, then D is going to be the right answer, ठीक है। वान न्यूमान जो है उन, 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 उनका जो है ये वाला सही आंसर होगा, ठीक है। Most outstanding contribution in the development of computer is given to von Neumann. चलिए ये हो गया आपका दोस्तों। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो क्या है, ये बहुत ही मज़ेदार सवाल है। छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन कई बार लोगों को पता नहीं होती हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी इसका प्रॉपरली आइडिया नहीं है तो बता देना चाहेंगे हम आज के इस क्वेश्चन में। Question number four is saying what is the full form of email. चलिए बताना है आपको जल्दी से कि ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों। Option A is saying electronic mail, B option is saying electric mail, C option is electromagnetic mail, या फिर डी ऑप्शन is क्या है नन ऑफ these. इसमें से जो है आपका सही जवाब क्या होने वाला है जल्दी से गेस करके बताइए दोस्तों। बहुत सारे लोगों को इसका आंसर ऑलरेडी पता होगा और मुझे उम्मीद है कि आप में से मैक्सिमम जो है इसका सही जवाब कर रहे होंगे, क्योंकि ये बहुत ही आसान सवाल है। तो आप जल्दी से बताइए इसका जो है सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों, जल्दी से गेस कीजिए, जल्दी से गेस कीजिए, ठीक है। चलिए मैं आपको इसका जवाब बता देता हूँ। इसका जो सही जवाब है वो इलेक्ट्रिक मेल नहीं है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मेल भी नहीं है, नन ऑफ these भी नहीं है। तो सही जो इसका जवाब है वो है इलेक्ट्रॉनिक मेल, ठीक है। तो फुल फॉर्म ऑफ ईमेल जो है वो होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक मेल। चलिए बहुत ही मज़ेदार सवाल था। बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो हमारा क्या हमें यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा है, वो हमें बता रहा है the written material, ठीक है, ब्रैकेट में दिया हुआ है रिकॉर्डेड इन द चिप, ठीक है, जो भी मटेरियल जो रिकॉर्ड किया गया जाता है चिप में, which is required for the operation of computer, है ना, तो जो रिक्वायर्ड होता है for the operation of computer like employed program एक direction and other computer related activities is, तो क्या होता है वो आपके पास यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं। ए ऑप्शन कहता है आपका है सॉफ्टवेयर, बी ऑप्शन कहता है ये होता है हार्डवेयर, सी ऑप्शन कहता है that is network and D option says it is firmware. So which is the right answer? जो आपके पास ये हमने ऑप्शंस दिए इनमें से आपको ढूंढ के बताना है। एक बार फिर से सवाल देख लेते हैं। The written material bracket में दिया है रिकॉर्डेड इन द चिप, ठीक है, जो रिकॉर्ड होता है हमारी चिप में और ये रिक्वायर्ड होता है for the operation of computers like employed program, direction and other computer related activities is. तो क्या है इसका सही जवाब दोस्तों? आपको मैं इसका जो है सही जवाब बताने वाला हूं, आपने उम्मीद है गेस कर भी लिया होगा। तो चलिए, इसमें जो आपका सही जवाब है वो है आपका ये वाला। देखिए, फिल्म में फिल्मवेयर तो नहीं है, नेटवर्क भी नहीं है, हार्डवेयर भी नहीं है, इसका जो सही आंसर है वो होने वाला आपका सॉफ्टवेयर। चलिए ये भी हो गया। देन आपका है question number six. Question number six जो है वो क्या कहता है दोस्तों, वो कहता है controlling unit of computer is called. ये बहुत ही आसान सा सवाल है, बच्चों वाला सवाल है। Controlling unit of computer is called, तो जो कंट्रोलिंग यूनिट होती है कंप्यूटर की उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, जल्दी से बताइए दोस्तों, बहुत ही आसान सा सवाल है। ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं। ऑप्शन ए कहता है printer, B option is keyboard, C option is CPU, D option is hard disk. So ये इनमें से कौन सा जो है वो आपका सही आंसर होने वाला है, आप जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। उम्मीद है कई सारे लोगों ने जो है अभी तक इसका सही आंसर जो है वो गेस भी कर लिया होगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं इसका जो सही जवाब है वो होने वाला है अपना क्या, प्रिंटर, ठीक है, एक मिनट, प्रिंटर जो है वो नहीं है, कीबोर्ड भी नहीं है, हार्ड डिस्क भी नहीं है। So CPU is going to be the right answer, CPU, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है। हालांकि सबको पता है, तो आपको अगर आइडिया नहीं है तो आप देख लीजिए, और अगर आपको पता है तो आप जो है जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि सीपीयू का फुल फॉर्म होता क्या है, ठीक है। तो एक मिनट दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो आ, ये हमारा हो गया। इसका जो सही आंसर है वो है सीपीयू। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर सात की तरफ। तो सवाल नंबर सात जो है वो हमारा क्या कहता है, ये देखिए, ये बहुत ही आसान सा सवाल है। The brain of computer is called, ठीक है, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर इनमें से किसको कहा जाता है? मेमोरी को कहा जाता है, कीबोर्ड को कहा जाता है, सीपीयू को कहा जाता है या फिर हार्ड डिस्क को कहा जाता है। दोस्तों जल्दी से गेस करके आप बता दीजिए, मुझे लगता है सौ फीसदी लोगों ने इसका सही जवाब दे दिया होगा क्योंकि ये बहुत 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 आसान सा सवाल है, ठीक है। तो दोस्तों इस सवाल पे हम ज़्यादा अपना टाइम नहीं गंवाएंगे। ये इसका जो सही जवाब है वो होता है सीपीयू। ये बाकी ऑप्शंस जो हैं ये पूरी तरह से गलत हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ और हमारा जो अगला सवाल है वो क्या है वो देख लेते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर एट जो है वो हमारा क्या कहता है, ये कहता है we can be send through video mail, ठीक है। वीडियो मेल के थ्रू जो है हम ये सारी चीज़ें सेंड करते हैं। तो क्या-क्या इसमें जो है सेंड किया जाता है ये हम अभी यहाँ पे जानने वाले हैं। तो क्या-क्या चीज़ें जो है वीडियो मेल के थ्रू सेंड की जाती हैं ये आपको बताना है। Option A is graphics, B option says video clips, C option says video messages and D option says all of these, ठीक है। आपको बताना है कि इनमें से जो है कौन सी चीज़ जो है वीडियो मेल के थ्रू जो है भेजी जाती है। Option A graphics, B option video clips, C option messages, video messages and D option is all of these. दोस्तों ये बहुत मज़ेदार सवाल है और आप लोगों ने ये डेफिनेटली पढ़ा होगा आपके कंप्यूटर वाले सब्जेक्ट में। अगर आपको आइडिया नहीं है तो हम आपको इसका जवाब जल्दी से बता देते हैं, ठीक है। इसका सही जवाब है ग्राफिक, सही जवाब है वीडियो क्लिप्स और सही जवाब है वीडियो मैसेजेस। तो कुल मिलाकर ऑप्शन डी जो है ये आपका करेक्ट होने वाला है क्योंकि ये सारे के सारे जो है ये वीडियो मेल के थ्रू भेजे जा सकते हैं। चलिए दोस्तों बहुत मज़ेदार सवाल था, बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर नौ की तरफ। सवाल नंबर नौ जो है वो ये हमारी स्क्रीन पे ये रहा। सवाल नंबर नौ जो है वो क्या कहता है हम जानने की कोशिश करेंगे। सवाल नंबर नौ कहता है the computer hardware which can store very large data is called. Computer hardware जो कि वेरी लार्ज डेटा जो है स्टोर कर सकता है तो वो कौन सा होता है आपको बताना है। ऑप्शंस आपके ये रहे आपकी स्क्रीन पे। ए ऑप्शन सेज डिस्क, ठीक है, and B option says chip, C option says magnetic tape and D option says none of these. दोस्तों आपको गेस करके बताना है जल्दी से कि इसका सही जवाब क्या होने वाला है। कंप्यूटर हार्डवेयर जो कि स्टोर करता है काफी सारा डेटा, इनमें से नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा सही जवाब होने वाला है? क्या इसका सही जवाब डिस्क है, क्या चिप है, मैग्नेटिक टेप है या फिर नन ऑफ these है, ठीक है। तो दोस्तों आपके पास तीन चार सेकंड है ये सोचने के लिए इसका सही जवाब क्या होने वाला है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसका जो सही जवाब है वो क्या होने वाला है। इसका जो सही जवाब है वो नन ऑफ these नहीं होने वाला है, मैग्नेटिक टेप नहीं होने वाला है, डिस्क नहीं होने वाला है, तो chip is going to be your right answer. चलिए दोस्तों इसके बाद अब हम बढ़ते हैं अपने सवाल नंबर दस की तरफ। तो सवाल नंबर दस जो है वो हमारा हमसे क्या कहना चाहता है ये हम जल्दी से जान लेते हैं। सवाल नंबर दस जो है वो कहता है कि who developed the integrated circuit chip, ठीक है, किसने डेवलप करा हुआ है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप को, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हम लोगों ने। ऑप्शन ए कहता है सीवी रमन, ठीक है, रॉबर्ट नाइक बी ऑप्शन में लिखा गया है, जे एस किल्बी हमारा सी ऑप्शन है एंड चार्ल्स बेबेज हमारा डी ऑप्शन है। So which is the right answer, ये आपको बताना है जल्दी से। ऑप्शंस आपके पास हमने दे रखे हैं, अगर आपने कंप्यूटर वाले सब्जेक्ट को ढंग से पढ़ा हुआ होगा तो डेफिनेटली जो है आप इसका जल्दी जल्दी से आंसर यहाँ पर कर पाएंगे। चलिए, इसका जो है सही जवाब मुझे लगता है बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी गेस कर रखा होगा। आपके पास तीन चार सेकंड ये सोचने के लिए इसका सही जवाब क्या होने वाला है। तो दोस्तों जल्दी से बता दीजिए इसका सही आंसर क्या है। इसका जो सही आंसर है मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो सही जवाब है वो होने वाला है ये वाला। हम्म, पहले गलत बता दूं, <laughs> सीवी रमन भी गलत है, रॉबर्ट नाइक भी गलत है, चार्ल्स बेबेज भी गलत है, J S Kilby is going to be your right answer. जी हाँ दोस्तों, तो देखिए आपके कितने सही हो रहे हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइए दोस्तों, और हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि आपको हम इस तरह के प्रैक्टिसेस जो है वो करवाते रहें। अलग-अलग प्रैक्टिस सेट हम टाइम बाय टाइम लाते रहेंगे आपके लिए। चलिए, तो जे एस किल्बी का सही जवाब था। बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है वो हमसे क्या कहना चाहता है वो हम जल्दी से जानेंगे। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कहता है the layer on integrated circuit chip is called is made of. तो ये लेयर इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के ऊपर जो होती है वो किसकी बनी होती है, मेड ऑफ। आपके ऑप्शंस ये रहे आपकी स्क्रीन पे, सिलिकॉन, निकल, आयरन या फिर कॉपर। दोस्तों इसका सही जवाब क्या होने वाला है आप मुझे जल्दी से गेस करके बताइए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और अब भी इसकी पूछे जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी बनी हुई है। तो आप जो है गेस करके हमें जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए दोस्तों। इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, देखिए ए ऑप्शन कहता है सिलिकॉन, बी ऑप्शन कहता है निकल, सी ऑप्शन कहता है आयरन, डी ऑप्शन कहता है कॉपर। तो सही जवाब आपको ढूंढना है दोस्तों। उम्मीद है आप में से कई सारे लोगों ने इसका सही जवाब अब तक दे भी दिया होगा। चलिए मैं आपको बता देता हूं इसका सही जवाब आपका क्या होने वाला है। तो दोस्तों कॉपर इसका सही जवाब नहीं होने वाला है, आयरन इसका सही जवाब नहीं होने वाला है, निकल जो है वो भी जो है एक तरह से गलत आंसर है इसका। तो इसका जो सही आंसर है वो अब आपको पता चल चुका है, वो है सिलिकॉन। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर ट्वेल्व की तरफ, अगले सवाल की तरफ। तो ये आपका रहा स्क्रीन पर हमारा क्वेश्चन नंबर जो है ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है ये भी बहुत मज़ेदार सवाल है और डेफिनेटली आपने ये कभी ना कभी जो है पढ़ा होगा। हम्म क्या कहता है ये? The layer of magnetic disc is made of, ठीक है, मैग्नेटिक डिस्क जो है उसकी जो लेयर है वो किससे बनी होती है, ठीक है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपका ये पूछ रहा है। ए ऑप्शन हमारा कहता है iron oxide, B option says phosphorus pentaoxide, then C option says magnesium oxide, D option says sodium peroxide. इसमें से दोस्तों सही जवाब आपका क्या होने वाला है, जल्दी से जो है आप ये सोचकर हमें बताइए कि आपका जो है जवाब सही है या नहीं है, वो अब आपको बताना है। तो the layer of magnetic disc is made of, है, क्या आपका सही आंसर आयरन ऑक्साइड हो सकता है, फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड हो सकता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड हो सकता है या सोडियम पेरोक्साइड हो सकता है। तो चलिए मैं आपको बता दूं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब जो है दोस्तों वो सोडियम पेरोक्साइड नहीं होने वाला है, मैग्नीशियम ऑक्साइड भी नहीं होने वाला है, फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड भी नहीं होने वाला है, तो डेफिनेटली आयरन ऑक्साइड जो है वो आपका सही जवाब होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ज़रूर याद रखिएगा, ये जो है डेफिनेटली आपके एग्जाम में इस तरह के सवाल पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना रहती है। फ्रीक्वेंटली जो है इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं आपके अलग-अलग पेपर्स में। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हम आपकी स्क्रीन पे ये रहा और ये क्या कहना चाहता है, ये कहता है कि the length of word through which computer does measurement, ठीक है, लेंथ ऑफ वर्ड, ठीक है, जो वर्ड की लेंथ होती है, ठीक है, थ्रू which computer does, जिसके थ्रू जो है कंप्यूटर मेजरमेंट करता है, तो वो कितनी होती है दोस्तों, ये आपको बताना है। आपके पास ऑप्शंस दिए हुए हमने यहाँ पर, A option says byte, B option says bit, C option says metre and D option says millimetre. इनमें से जो है सही जवाब आपका क्या होने वाला है दोस्तों, जल्दी से आप जो है इसका जवाब हमें सोचकर बताइए। Length of word through which computer is measurement जो है इसका सही जवाब क्या होने वाला है। क्या ये मिलीमीटर है, क्या ये मीटर है, क्या ये बिट है, क्या फिर ये बाइट है। तो इसमें से सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर ऑलरेडी सोच रखा होगा और उनका सही भी होने वाला है। मिलीमीटर जो है इसका आंसर नहीं है, मीटर भी इसका आंसर नहीं है, बिट भी इसका आंसर नहीं है, तो डेफिनेटली इसका आंसर होगा हमारा, sorry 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 sorry, इसका जो सही जवाब है वो बाइट नहीं है, मीटर भी नहीं है, मिलीमीटर भी नहीं है, इसका जो सही जवाब है वो है बिट। कभी-कभी मेरा दिमाग भी खराब हो जाता है, मेरी जुबान फिसल गई, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर चौदह की तरफ। तो सवाल नंबर चौदह हमारा क्या कहता है, ठीक है, which of the following is measured in megabyte, ठीक है, तो which of the following is measured in megabyte, नीचे दिए गए विकल्पों में से किसे जो है मेजर किया जाता है मेगाबाइट के थ्रू, ये आपको बताना है। ठीक है दोस्तों, पहला ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक है ना, इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक को वो क्या इससे मापा जाता है, या फिर पॉपुलेशन डेंसिटी, या फिर कैपेसिटी ऑफ पावर एक्सपेंडिचर, या फिर मेमोरी ऑफ कंप्यूटर। बहुत मज़ेदार सवाल है दोस्तों, आपको जो है ये मेमोरी पावर ऑफ कंप्यूटर जो है। तो आपको जो है इसमें से ढूंढना है कि इसमें से आपका सही जवाब कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है आपने जल्दी जल्दी से अभी तक इसको गेस कर भी लिया होगा कि इसका सही जवाब क्या होने वाला है। क्या इसका सही जवाब ऑप्शन ए है या बी है या सी है या डी है? सवाल एक बार फिर से जान लीजिए। Which of the following is measured in megabyte, ठीक है, मेगाबाइट में जो है इनमें से किसको मेजर किया जाता है? Intensity of earthquake, population density, capacity of power expenditure या फिर मेमोरी ऑफ कंप्यूटर को। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहूँगा आपका जो सही जवाब है वो इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक नहीं है, डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी भी नहीं है, कैपेसिटी ऑफ एक्सपेंडिचर भी आपका जवाब नहीं है। तो आपका जो सही जवाब है वो होने वाला है memory power of the computer, ये वाला जो है आपका सही ऑप्शन होने वाला है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ, जो है कि हमारा है क्वेश्चन नंबर 15। और क्वेश्चन नंबर 15 में क्या कहा गया है? Process of carrying out commands is called, ठीक है, तो process of carrying out commands जो है उसको क्या कहा जाता है? क्या उसे फेचिंग कहा जाता है, ठीक है, क्या उसे स्टोरिंग कहा जाता है, क्या उसे डिकोडिंग कहा जाता है, या फिर उसको एग्जीक्यूटिंग कहा जाता है? दोस्तों आपको जो है इसका जवाब ढूंढ के बताना है। इसका जवाब बहुत ही आसान है दोस्तों, ये काफ़ी आसान से ही आपके लिए मैंने सारे के सारे एमसीक्यूज लाए हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको जो इनको ज़रूर याद रखना है। इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो फैचिंग नहीं होने वाला है, स्टोरिंग भी नहीं होने वाला है, डिकोडिंग भी नहीं होने वाला, तो सही जवाब जो इसका है वो होगा आपका एग्जीक्यूटिंग। उम्मीद है आपने ये पहले ही कर लिया होगा मेरा आंसर बताने से पहले। चलिए ये एक और मज़ेदार सवाल अब आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और मैं उम्मीद करता हूँ कि डेफिनेटली आपको इसका आंसर भी ऑलरेडी पता होगा। ठीक है, तो क्या है ये आपका जो है ये, ये क्वेश्चन नंबर 16 जो है ये कहता है 1 किलोबाइट is equivalent to, तो एक किलोबाइट जो है वो किसके इक्विवेलेंट होती है? ठीक है, आपको ये बताना है। क्या इसका जवाब है ये वाला 1000 बाइट, ठीक है, या फिर 1024 बाइट, ठीक है, या फिर ये आपका होने वाला है 10,000 बाइट, या फिर डी ऑप्शन कहता है 1 लाख बाइट। इसमें से जो है आपका सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों? इसमें से कई सारे लोगों को इसका आंसर जो है ऑलरेडी आपको इसका पता ही होगा। चलिए तो मैं आपको इसका आंसर जो है वो जल्दी जल्दी से बता देना चाहूँगा। 1 लाख बाइट तो बिल्कुल गलत जवाब है, ठीक है, 1000 बाइट भी इसका बिल्कुल गलत जवाब है। अब इन दोनों में से सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों? सोचिए सोचिए सोचिए, ठीक है, नहीं सोच पा रहे हैं तो आपको बता देना चाहूँगा 10,000 भी इसका गलत जवाब है, तो सही जवाब इसका आपका होने वाला है 1024 बाइट जो है वो होता है इक्विवेलेंट टू 1 किलो बाइट। जी हाँ दोस्तों, चलिए अब है हमारा सवाल नंबर 17। सवाल नंबर 17 हमारा क्या कहता है? ये कहता है which of the following is not a search engine. हमारे पास जो ऑप्शन नीचे दिए गए हैं ए बी सी और डी, इनमें से जो है कौन सा सर्च इंजन नहीं होता है दोस्तों? सर्च इंजन समझते हो ना आप? तो कौन सा इसमें से सर्च इंजन नहीं है? तो अब हमें बताना है, क्या गूगल सर्च इंजन नहीं है, क्या अल्ताविस्ता नहीं है, क्या साइंस डायरेक्ट नहीं है, या फिर ऑर्किड नहीं है? इनमें से कौन सा जो है वो सर्च इंजन नहीं है दोस्तों? जल्दी से आप गेस करके इसको, इसका आंसर कर लीजिए दोस्तों। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो सही जवाब है वो कौन सा है, कौन सा इसमें से सर्च इंजन नहीं है। तो गूगल तो होता है भैया, अल्ताविस्ता भी होता है भैया, साइंस डायरेक्ट भी होता है भैया, तो कौन सा नहीं होता? ये वाला नहीं होता, और कित नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपके हो जाते हैं गलत, क्योंकि ये तो भैया डेफिनेटली आपके सर्च इंजन है, और ये वाला आपका हो जाता है सही ऑर्किड, यानी ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट जवाब है। चलिए देन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18 और ये कहता है memory, the memory word of computer is associated with. चलिए इसमें आपको बताना है कि जो मेमोरी वर्ड होता है कंप्यूटर का वो किससे एसोसिएटेड है। क्या वो लॉजिक से एसोसिएटेड है, क्या वो कंट्रोल से एसोसिएटेड है, क्या वो इनपुट से एसोसिएटेड है, या फिर क्या वो स्टोरेज से एसोसिएटेड है। ये तो बिल्कुल ही आसान सवाल है दोस्तों, आपको जो है जल्दी से इसका आंसर बताना होगा। मुझे लगता है ये वाला तो आपके ऊपर छोड़ देना चाहिए कि ताकि आप भी बताइए कि इसका सही जवाब क्या हो सकता है, ठीक है। फिर भी हम इसका आंसर आपको ज़रूर बताएंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि 99 लोगों ने इसका ऑलरेडी जो 99% लोगों ने जो इसका आंसर ऑलरेडी सही दे दिया होगा। तो दोस्तों जो है इसका आंसर लॉजिक नहीं है, कंट्रोल नहीं है, इनपुट नहीं है, ठीक है। तो मेमोरी वर्ड जो कंप्यूटर का है वो एसोसिएटेड रहता है अपने स्टोरेज वर्ड से, ठीक है, स्टोरेज से। चलिए ठीक है, तो ये आपका हो गया ऑप्शन डी सही जवाब। तो क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं जल्दी जल्दी से। ये रहा आपकी स्क्रीन पे, जो कहता है, क्या कहता है, computer hardware which store very large data is. Computer hardware जो कि काफ़ी ज़्यादा डेटा को स्टोर करता है, तो वो कौन कौन सा है इन दो, इन यहाँ पर दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है। भैया क्या आपका जवाब मैग्नेटिक टेप होने वाला है? B option says disk, C option says both of these and D option says none of these. इसमें से जो है सही जवाब आपका क्या होने वाला है? जल्दी जल्दी से आप जो है इसका आंसर सोच के बताइए दोस्तों। हाँ, उम्मीद करते हैं कि आपने इसका जवाब जो है वो सही सोच भी लिया होगा। तो दोस्तों मैग्नेटिक टेप डेफिनेटली सही आंसर है, ये भी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ये दोनों के दोनों सही ऑप्शन है। तो इसका मतलब ये आपका एक्चुअली में सही आंसर हो जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बोथ ऑफ these कहा गया है, तो ये, ये दोनों मैग्नेटिक टेप ए और बी दोनों सही हैं, तो बोथ, ये बोथ ऑफ these जो है ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर इसमें होने वाला है। नन ऑफ these जो है ये पूरी तरह से आपका गलत जवाब है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, 19 आपका हो गया। देन ये है हमारा आज के वीडियो का लास्ट सवाल, ठीक है दोस्तों। तो ये अब आपको इसमें बताना है कि इसका जो है सही जवाब आपका क्या होने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है आपको बताना है, size of virtual memory depends on. Virtual memory जो है उसका साइज किसके ऊपर निर्भर करता है। ठीक है, क्या हमारी एड्रेस लाइन के ऊपर करता है, डाटाबेस के ऊपर करता है, डिस्क स्पेस के ऊपर करता है, या फिर ऑल ऑफ these जो है, ये सही आपका इसका जवाब होने वाला है। जल्दी से सोचकर बताइए दोस्तों, आखिरी सवाल है और इसके बाद जो है फिर हम बाद में मिलेंगे, लेकिन आप पहले बताइए कि इसका जो है वो सही जवाब क्या होने वाला है। सवाल पूछा गया है size of virtual memory depends on. Size जो होता है वर्चुअल मेमोरी का वो किसके ऊपर डिपेंड रहता है। ठीक है, क्या वो एड्रेस लाइन के ऊपर, डेटाबेस के ऊपर, डिस्क स्पेस या फिर ऑल ऑफ these. तो दोस्तों बताना चाहूँगा आपको इसका जवाब जल्दी जल्दी से, ऑल ऑफ these गलत है, डिस्क स्पेस भी गलत है, डेटाबेस भी गलत है, तो सही जवाब जो है वो है आपका एड्रेस लाइन। चलिए दोस्तों, तो ये भी हो गया आपका। तो 20 के 20 सवाल जो है वो आज हमने यहाँ पर आपके डिस्कस किए आपके साथ आज के एमसीक्यूज, और मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। जी हाँ दोस्तों, कैसा आपको हमारा वीडियो आज का लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों, और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिएगा दोस्तों। तो ये सारा कुछ हो गया। अब मैं आपके साथ मिलूंगा कल के और प्रैक्टिस सेट लेकर किसी और सब्जेक्ट का दोस्तों। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं आपके साथ बाद में। तो ठीक है, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अभी के लिए बाय बाय।